सोलह साल की उम्र में अपने फिल्मी करियर की शुरुआत करने वाली दिव्या भारती ने मात्र उन्नीस साल की उम्र में दुनिया को अलविदा कह दिया था। उनकी मौत से बॉलीवुड को गहरा सदमा लगा था, लेकिन आज भी उनकी मौत का कारण सिर्फ एक रहस्य बनकर रह गया है। आज दिव्या भारती की पुण्यतिथि है। उनका जन्म पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर को हुआ था और पाँच अप्रैल उन्नीस सौ तिरानवे को फ्लैट की खिड़की से फिसलकर गिरने से दिव्या की रहस्यमयी मौत हो गई थी। चलिए आपको बताते हैं मौत से चंद घंटे पहले क्या कर रही थी दिव्या और कैसे हुई उनकी मौत। बॉलीवुड में दिव्या भारती जैसी शायद ही कोई हीरोइन रही हो जिसने करियर के पहले ही साल में बारह फिल्में की और सभी जबरदस्त हिट हुई, लेकिन दूसरे ही साल मौत को गले लगाकर चली गई। इनका नाम आते ही ऐसी दीवानगी और सात समंदर जैसे गाने जहन में ताज़ा हो जाते हैं। दिव्या का जन्म पच्चीस फरवरी उन्नीस सौ चौहत्तर को हुआ था और सिर्फ उन्नीस साल की छोटी सी उम्र में ही वो चल बसी। उनकी मौत की वजह आज तक साफ नहीं हो पाई है। दिव्या भारती ने उन्नीस सौ बानवे में फिल्म विश्वात्मा से बॉलीवुड में डेब्यू किया। हालांकि इससे पहले वे कुछ तेलुगु फिल्में कर चुकी थी। विश्वात्मा में ही उन्हें गाना मिला, सात समंदर पार मैं तेरे पीछे पीछे आ गई। इस गाने ने दिव्या को गजब सफलता दिलाई। इसी के बाद दिव्या ने लगातार दस और हिंदी फिल्में की, जिसमें शोला और शबनम, दिल का क्या कसूर, जान से प्यारा, दीवाना, दिल आशना है आदि शामिल थी। दिव्या भारती जब शोला और शबनम की शूटिंग कर रही थी तब फिल्म के हीरो गोविंदा ने उन्हें निर्देशक निर्माता साजिद नाडियावाला से मिलवाया था। दोनों में प्यार हुआ और शादी करने का फैसला कर लिया। दिव्या ने इस्लाम धर्म कबूला और दस मई उन्नीस सौ बानवे को शादी कर ली। कुछ का तो ये तक कहना था कि दिव्या की आकस्मिक मौत के पीछे साजिद का हाथ था। क्या हुआ था पांच अप्रैल की रात, आइए आपको बताते हैं। जिस रात ये घटना घटी उसे दिन दिव्या ने अपने लिए एक फ्लैट खरीदा था। पांच अप्रैल को हैदराबाद में दिव्या की फिल्म की शूटिंग होनी थी, लेकिन फ्लैट खरीदने की वजह से दिव्या ने अपनी शूटिंग कैंसिल कर दी और अगले दिन की तारीख दी थी। रिपोर्ट के मुताबिक उस दिन दिव्या डिजाइनर नीता लुल्ला और उनके पति के साथ अपने वर्सोवा वाले फ्लैट पर मुलाकात करने वाली थी।
नीता लुल्ला अपने पति के साथ रात दस बजे दिव्या के फ्लैट पर पहुंची। तीनों ड्राइंग रूम में बैठकर बातें कर रहे थे। तभी दिव्या किचन में चली गई। इधर नीता और उसके पति टीवी देखने में मशगूल हो गए। दिव्या भारती के ड्राइंग रूम में एक बड़ी खिड़की थी, लेकिन उसमें ग्रिल नहीं लगा था। बताया जाता है कि किचन से लौटने के बाद दिव्या उस खिड़की की पतली दीवार पर बैठ गई थी और इसी दौरान संतुलन बिगड़ने से वो पांच मंजिला इमारत से नीचे गिर गई थी। खून से लथपथ दिव्या भारती को मुंबई के कूपर अस्पताल ले जाया गया, जहां उनकी मौत हो गई। दिव्या की अचानक हुई मौत के पीछे कई अटकलें लगाई गई थी। कईयों ने इसे आत्महत्या बताया, कुछ ने एक्सीडेंट और कुछ ने पति को जिम्मेदार बताया। एक वजह यह भी बताई गई कि साजिद के अंडरवर्ल्ड से रिश्ते होने की बात से दिव्या परेशान रहती थी। उनकी मां के साथ भी उनकी अनबन रहती थी। रिश्तों से हार चुकी दिव्या ने मौत को ही आखिरी रास्ता चुना। कई सालों तक तहकीकात करने के बावजूद पुलिस नतीजे पर नहीं पहुंच पाई और उन्नीस सौ अट्ठानवे में ये केस बंद कर दिया गया। लेकिन क्या हुआ था उस रात? कैसे हुई दिव्या की मौत और चंद घंटों पहले क्यों इतनी खुश थी दिव्या? बहरहाल कारण जो भी रहा हो, लेकिन दुनिया में बहुत कम लोग ऐसे होते हैं जो बहुत कम समय में बहुत बड़ा नाम कर जाते हैं। दिव्या उन चुनिंदा शख्सियत में से एक थी। अपनी बेहतरीन अदाकारी के लिए वे सदैव याद रखी जाएंगी। अभी के लिए इस खास कार्यक्रम में इतना ही। आप बने रहिए JJN News के साथ। नमस्कार।